जाहिन बच्चों कैसे हैं आप लोग बच्चों आज आपके लेके आएं रासायनिक बलगतिगी का एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम में उत्पिरक वे उत्पिरंट तौईये जानते हैं बरजिलियस ने 1836 में पहली बार उत्पिरक पदार्तों की खोज की थी 1836 में बरजिलियस नाम की वेज्ञानिक रासायनिक परियोग साला में रासायनिक अभिक्रियाओ का एक परियोग कर रहे थे जहां पर उन्होंने पहली बार कुछ पदार्तों की क्रिया सीलता पर अध्यन किया और उनको नाम दिया उत्पिरक तो सर परिभासा क्या होगी कवराते क्यूं है आई जानते हैं न वे पदार जो रासाइनिक अभिक्रिया में उभुक्त हुए बिना अभिक्रिया के वेग को परभावित करते हैं उत्पिरक कहलाते हैं तता रासाइनिक अभिक्रिया के वेक को परभावित करता है उस अभिक्रिया में उप्योग हुए बिना इसका ताद पर यह यह है कि मालेजे किसी अभिक्रिया में आप एक ग्राम ठोस उत्पिरक मिलाते हैं तो अभिक्रिया के पश्याद जब आपको उत्पाद मिलेगा तो लक्षन भी और पेरक का कि यह अभिक्रिया के व your Mitt को परभावित तो करते हैं लेकिर अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेते आ जी ध्यां डग officers ine यही कहलाता है उत्पिरण इस पस्ट नहीं हुआ तो समझेए समझाता हूँ यहाँ पर मैं एक सिंपल सा एक्जामपल लूँगा A और B को हम लोग अभिकरत कराते हैं यह हमारे अभिकारक हैं जी आप जानते हैं रासानिक अभिकरिया में जो पदार्थ आप लेते हैं मिक्स करते हैं हीट करते हैं जिन में अभिकरिया होती है ऐसे पदार्थ कलाते हैं अभिकारक जो एरो के लेफ्ट साइड में लिखा जाते हैं और एरो के राइट साइड में लिखा जाता है उत्पाद तो मैं यहाँ पर उत्पाद ही लिखता हूँ किलियर हुआ अभिकारक A B थे हमारा उत्पाद बन गया तो यहाँ पर माल लिजे यह अभिक्रिया जो है वो चार गंटे में पूरी हो रही है किलियर हुआ आपको अब इसी अभिक्रिया में अगर मैं बहार से कोई उत्पेरक डाल देता हूँ उत्पेरक डालने से क्या होगा उत्पाद बनेगा हाँ सर अभिक्रिया तो पूर्ण होगी लेकिन पूरा होने में जो इसका वेग है वो परबावित हुआ नहीं हुआ ये हमें पता चलेगा इसके समय को देखके तो माल लीजे यहाँ पे इस अभिक्रिया को पूरा होने में अब दो गंटे लगते हैं कि पहले चार गंटे में पूरा हो रही थी लेकिन वो ही अभिक्रिया अब दो गंटे में पूरा हो रही है तो यहां पर वेग जो है वेग घटा के बढ़ा तो सर्फ पहले से जादा वेग हो गया है जाता गती हो गई है अभिक्रिया कि जो चार गंटे में पूरा होती थी वो अब मातर दो घंटे में पूरा हो रही है इसका मतलब है कि इस पदार्त ने इस रासायनिक अभिक्रिया के वेग को गती को बढ़ा दिया है तो ध्यान नखीएगा किसी भी रासाइनिक अभिक्रिय के वेग को परभावित करना वेग परभावित होने का मतलब है कि अभिक्रिय का वेग चाहे बड़े या गटे सेम नहीं रहना चाहिए अगर वो सेम रहता है तो पदार्त उत्पे रख नहीं है अगर वेग जो है गती जो है वेग वेग की वो बदल जाती है उस पूरा होने में समय कम लगे या ज़्यादा लगे तो ये जो आप ही घटना है ये कहलाती है उत्पे रण और वो पदार जिसके कारण ऐसा हुआ है जिसको मिलाने से ऐसा हुआ है कि अभी करिये का वे घटिया बढ़ रहा है पर बहावित हो रहा है वो परदार उत्पेरक होगा अब लेते हैं उत्पेरकों का वर्गी करन ध्यान नखीगा उत्पेरक को दो परकार से वर्गी करत कर सकते हैं दो तरह से उनको युभाजित किया जा सकता है तो यह जो दो आधार हैं उसमें से पहला आधार रहेगा अवस्था के आधार पे और दूसरा आधार रहेगा क्रिया के आधार पे तो पहला लेते हैं अवस्था के आधार पे उत्पिरकों के परकार तो अवस्था की बात करें तो अवस्था का नाम लेते ही आपको पता है कि दुनिया के अंदर जितने भी चीजे होती हैं सर वो सिर्फ तीन रुप में मिलती हैं पहला होता है ठोस दूसरा होता है द्राव तीसरा होता है गैसी आप जानते हैं तो जितने भी पदार्त हैं उनक हमें यहां पे निश्चित करना है कि अवस्था के अधार पे थोस दरव गैस के अधार पे हमारे उत्पेरक जो हैं वो कितने परकार के होते हैं तो यहां पे अवस्था के अधार पे हमें मालूम पढ़ा कि उत्पेरक दो परकार के होते हैं एक समांगी तो दूसरा अब बात कर लेते हैं समांगी उत्पिरक और समांगी उत्पिरन की ऐसे उत्पिरक जिनकी अवस्ता अभिकारी पदार्तों के समान होती है समांगी उत्पिरक कहलाते हैं और उनका यह गुण या लक्षन समांगी उत्पिरन कहलाता है किलियर नहीं हुआ सर एक्जांपल से किल ol3 को हम लोग यहां पे गरम कर रहे हैं आप जानते है ट्रेंगल का मतलब जो होता है गरम करना होता है उसमा देना होता है तो यहां पर के si el o 3 के सामने ऐसे लिका हुआ है जिसका मतलब होता है this node kie si el o 3 आपका अभीका रख है अभी आप इकारी पदार्त है जो two वह सवस्था में है उसको आप गरम कर रहे हैं MnO2 solid की उपस्तिती में और केसील यह जो केसीलो 3S का ताप यह अब घटन होता है जिससे आपको केसील solid और O2 gas मिलती है तो यहां पर आपको देखना है कि समांगी उत्पेरक है या नहीं तो उसके लिए आपको केवल left side में तो क्या इन दोनों की पदार्तों की अवस्थाएं समाने उत्पेरक और अभिकारक की तो उत्तर है हां दोनों की अवस्थाएं जो हैं वो समाने दोनों ठोस अवस्था में दोनों की अवस्थाएं समान होने की वज़े से यह उत्पेरक कहलाएगा हमारा समांगी उत्पेरक और जो यहाँ पर यह अभिक्रिया के वेक को परभावित कर रहा है यह इसका परभाव कहलाएगा समांगी उत्पेरण किलियर हुआ वेक को परभावित करने की छमता क्या कहलाएगी समांगी उत्पेरण अब दूसरे एक्जाम्पल से और जड़ा के लिए रोजेगा sulfur dioxide gas है plus O2 gas है NO gas की उपस्तिती में अभिक्रिया हो रही है जिस से मिल रहा है sulfur trioxide SO3 gas तो यहाँ पर left side में देखिए जो आपके अभिकारी पदार्त है वो SO2 gas है O2 gas दुनों की जो अवस्थाएं है और NO जो आपने बाहर से मिलाया है यह भी गैसी अवस्था में है तो कुल मिला के आपके अभिकारी पदार्त और NO जो उत्पेरक है वो भी गैसी अवस्था में है तो उत्पेरक भी गैसी अवस्था में अभिकारक भी गैसी अवस्था में दोनों की अवस्ताई क्या हुई ? समान हुई, तो NO यहां पे समांगी उत्पेरख है, और जो यह इस अभिक्रिया की वेक को परभावित कर रहा है गती को परभावित कर रहा है , चमता ये लक्षन कहलाएगी, समांगी उत्पेरन। किलियर हुआ आपको, बैलेंस नहीं है, तो बैलेंस कर दी जीगा, टेंसन कहा हैं लेते हैं, तो आइ देखते हैं, बैलेंस कैसे होगा, तो यहाँ पर ट्वाइस कर दीजीगा, ठीके जी, और यहां पर twice कर दीजीगा देखे balance हुआ के नहीं हुआ टो थरी जा 6 और टो टू जा 4 टो 6 हाँ जी balance है चेक कर लिजेगा दिक्कतो बताईएगा आगे बढ़े चलिए फिर अब लेते हैं दूसरा परकार बचा है समांगी तो हो गया है विसमांगी उत्पेरक भी बचा है तो आईए उसको भी लेते हैं ऐसा उत्पेरक जिसकी अवस्था अभिकारी पदार्तों के समान नहीं होती है विसमांग उत्पेरक कहलाता है और उसका यह गुण विसमांगी उत्पेरन कहलाता है जी यह उधारन से स्पष्ट करेंगे तब आपको जाके किलियर होगा तो यहां पे दो राजसाइनिक अभिक्रिया हैं आपको दिखाई दे रही हैं दोनों को द्यान से देखिए पहले अभिक्रिया में जो है वो N2 गैस है हाइडियन गैस के साथ अभिक्रिया कर रही हैं दोनों अभिक्रिया पदार्त हैं यहां पे इस अभिक्रिया में हमने आईरन एफ़ी पदार्त मिलाया है एफ़ी उत्पेरक मिलाया है जिससे हमको अमोनिया गैस मिलती है यह हमारा रासाइनिक अभी करिया हो रही है जी तो यहां पर देखें लेफ्ट साइड में जो N2 और S2 आपके अभीकारी पदार्थ है यह गैसी अवस्था में है जी और जो आपने उत्पेरक यहां पर लिया है F2 वो ठोस अवस्था में है तो क्या अभीकारी पदार्थ और आपके उत्पेरक की अवस्थाएं समान है तो उत्तर है नहीं सर अभीकारी तो गैसी है उत्पेरक हमारा ठोस है दोनों के वस्थाएं भिन है भिन है तो सर भिन को क्या बोलते है विशम तो यहां पर दो यह जो उत्पेरक आपने यूज किया है यह विसमांगी उत्पेरक ह और जो यहाँ पे इसका गुण है अभिक्रिया को परभावित करने का वो कहलाएगा विस्मांगी उत्पेरण अगला एक्जामपल लेखिए सल्फर डायोकसेड गैस है O2 गैस के साथ अभिक्रिया करके देता है आपको V2O5 की उपस्तिती में SO3 गैस तो यहाँ पे V2O5 वैनेडियाम पेंटोकसाई ठोस अवस्ता वाला उत्पेरक है उत्पेरक की जो अवस्ता है वो ठोस है और जो आपके अभिकारी पदार्त है वो गैसी अवस्ता में है तो आपके अभिकारक तो गैसी अवस्ता में है आपका उत्पेरक जो है वो ठोस अवस की विजह से अभी क्रिया के वेख को प्रभावित कर पाराय हुए है गुण कहला एगा विस्मांगी उत्पेरण इस पर तुज बंस्तु आजए एक होता है हमारा धनात्मक उत्पेरक जबकि दूसरा होता है धनात्मक उत्पेरक तो पहला लेंगे धनात्मक उत्पेरक ऐसे उत्पेरक जो रासाइनिक अभिक्रिया के वेक को बढ़ाते हैं धनात्मक उत्पेरक कहलाते हैं और उनका यागुन धनात्मक उत्पेरन कहलाता है आईए जी यहाँ पर पहले तो यह समझी दनात्मक का मतलब क्या होता है तो आप जानते हैं दनात्मक का मतलब होता है लाब तो यहाँ पे कोई कमपनी है माल लिजी वहाँ पर O2 गैस बनाई जाती है यह वहाँ पर प्रयोग होने वाली रासाइनिक अभिकरिया आपके सामने लिखी हुई है KCLO3 को फैक्टरी का मालिक 630 डिगरी सेलसियस पे गरम करता है तब जाके KCLO3 विक्तित होता है उसमें विक्तन होके देता है KCLO और O2 गैस के लिए रहे जी बैलेंस कर लिजेगा बैलेंस नहीं है अब यहाँ पेक सवाल उठता है कि उसी अभिकरिया में एक साइंटिस्ट ने जाके MNO2 पदार्थ को मिला दिया ठीक है उसके बाद क्या हुआ जो अभिकरिया 630 डिगरी सेलसियस पे हो रही थी वो मातर 240 डिगरी सेलसियस पे हो जाएगी किलियर हुआ तो सब क्या फरक पड़ा अरे भाई आप देखो 630 डिगरी सेलसियस है इस टेंपरेचर को मेंटेन करने में यहां तक टेंपरेचर लाने में बहुत समय और उड़जा बेकार होती है समय लगता है जो चीजी ज़्यादा टाइम लेती है एनजी और जिसमें ज्यादा पैसा खर्च होता है वो प्रोसेस वो प्रकरम वो योजनाई फैक्टरी के लिए किसी काम की नहीं होती है एक अच्छा योजना एक अच्छा काम वो होता है जिसमें समय और पैसा दोनों की बचत हो तो यहां पे देखिए 240 पर अभिक्रिया हो गई है तो आपको अनुमान लगाई है कि 630 को होने में मागर 4 गंटे लगते हैं तो यहां पे 2 गंटे से में भी कम समय में अभिक्रिया हो गई है तो यहां पे क्या हुआ है के से लो थरीके विग्टन की दर को बढ़ा दिया है MN02 ने अभिक्रिया की वेक को बढ़ाया है इसलिए MNO2 उत्पेरक जो है वो धनात्मक उत्पेरक है और जिस वज़े से जिस गुण की वज़े से यह विक्रिया बड़ी है वह गुण या लक्षन परवर्ती धनात्मक उत्पेरन कहलाएगा स्पस्ट्व आपको चले बैलेंस भी कर देता हूं कुछ लोग परिशान रहेंगे बैलेंस नहीं हुआ बैलेंस नहीं हुआ तो बैलेंस भी कर देते हैं ठीक है जी देख लीजेगा बताइएगा हुआ के नहीं हुआ चेक तो आप ही लोग करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं इसी धनात्म उत्पेरक के करम में अगला एक्जामपल जो है वो S2O2 का है S2O2 का अब गटन पेटी प्लेटिनम की उपस्तिती में त्रीव गती से होता है बच्चो S2O2 जो होता है हाइडन प्रोक्साइड वो हमारा विरंजक होता है इस विरंजक के और भी बहुत सारे परयोग हैं कि विरंजन के अलावा ये रोकेट फ्यूल में भी यूज होता है और ये जिवानों नासक भी होता है ये तो आप जानते ही होंगे नहीं जानते हैं तो जान लीजिए रोकेट में फियूल में यूज होता है S2O2 क्योंकि ये बहुत तेजी से ओक्सिजन को प्रोवाइड करता है जिससे इनन जो है वो बहुत तेजी से जलता है क्यों रोकेट को उचाई पे जाने के लिए बहुत जादा उर्जा की आवसकता पड़ती है कम समय में तो कम समय में उड़जा तभी मिलेगी जब वहाँ पे इंधन जो है वो तेजी से जलने वाला होगा अर्थार्थ बहुत जादा सरलता से ओक्सिजन का मिलना आवश्यक होता है इसलिए वहाँ पे S2O2 लेते हैं प्लेटिनम की उपस्तिति में अभिक्रिय कराते हैं बहुत जल्दी S2O2 तूट कर आपको जल और ऑक्सिजन गैस देता है तो यहाँ पे इस पस्ति हुआ है प्लेटिनम में क्या किया है प्लेटिनम ने S2O2 के अब गटन की दर को वेक को बढ़ा दिया है तो बताईए जब बढ़ा रहा है वेक को बढ़ा रहा है गती को बढ़ा रहा है अभिक्रिया की तो यह पदार्त यह उत्पेरक क्या किलाएगा धनात्मक उत्पेरक और अभिक्रिया के वेक को बढ़ाने का जो गुण है लक्षन है जी वो क्या कहलाएगा धनात्मक उत्पेरण अगला एक्जामपल देखिए जी कॉंटेक्ट प्रक्रम होता है एक्जाम में आता है ध्यान रखीगा कॉंटेक्ट प्रक्रम से S2S4 का औध्योदिक उत्पादन किया जाता है जहांपर S2 का S3 में ऑक्षिक्रन एक कठिन प्रक्रम होता है फैक्टरी में इस प्रक्रम को सरल बनाया है हमारे उत्पेरक ने वहाँ पर V2O5 उत्पिरक की उपस्तिती में यह क्रिया सरल बन जाती है तो यहाँ पर देखे हो क्या रहा है कि जो अभिक्रिया जो आपकी कठिन थी वो सरल हो गई है कैसे सरल हुई है V2O5 उत्पिरक की उपस्तिती में यह अभिक्रिया बहुत जल्दी और सरलता से आगे बढ़ती है SO3 देती है तो यहाँ पर V2O5 ने अभिक्रिया के वेक को दर को गती को बढ़ाया है तो यह V2O5 उत्पिरक जो है धनात्मक उत्पिरक का उधारन होगा धनात्मक उत्पिरक कहलाएगा और यहाँ पर अभिक्रिया के वेक को बढ़ाने की जो सकी छमता है वो कहलाएगी धनात्मक उत्पिरक है दूसरा ओर लास्ट है जी हमारा किरियके आधार पे उध्फेरक का परकार है जिसका नाम है लिअ क्या उध्यान न अीर देगा सर राजसाइनिक अभिक्रिया की वेक को अगर बढ़ा रहा है तो Хथ और अपरिबासर लेते हैं ऐसे उत्पेरक जो राजसाइनिक heikk के वेक को गटा देते हैं क centres पहला नहीं को केलाते है उनका ये है गुल सनल क्यों उत्पेरन कहला company किलाता सित्ता है परतीत होता है अब इसका एक लक्षन ही होता है कि यह बोटल में आता है बच्चों और बोटल के अंदर जो होता यह 구णाए कि की कोसमेटिक वगेरा में जो आपके जहां पे हैर ड्रेसर होते हैं बही नाई जो होते हैं आजकल उनको हैर ड्रेसर सेलून बोलते हैं जी हाँ जब बदल गया है न तो वहां पे S2O2 जो होता है वो मेकप के काम आता है जी सिंपल सी वासा में बोलूँ तो लेकिन होता क्या है कि ये अगर रखा हुआ हो तो ये लगबग एक से डेड़ महिने के बाद ये अब घटित हो जाता है और जब कोई पुरानी बोटल को खोलेगा तो वहाँ पे उसका मेकप में जल तो वह S2O2 नहीं वहाँ पे उसको जल मिलेगा तो यहां पर हो क्या रहा है सर यहां पर अभिक्रिय का विग्टन हो रहा है तो रुनात्मों उत्पे रख क्या होगा अगर इसके विग्टन की दर को कम कर दें विग्टन की दर का मतलब क्या होगा कि S2O2 कम तो S2O2 कम बनेगा तो अधिक मातरा में कौन रहेगा S2O2 तो यहाँ पर एक पदार्थ होता है एक अमल होता है जिसका नाम है Phosphoric Amal S3PO4 इसकी थोड़ी सी मातरा मिलाते हैं जी जो factory वाले होते हैं जो उत्पादक होते हैं वो थोड़ी सी मातरा में यहाँ पे Phosphoric Amal मिला देत है जिस से इसकी विघ्दन की दर जो है काफी मंद हो जाती है ज television की दर यानिद और जो वेइए है विघ्दन की गति है वह कम हो जाती है और कम हो गई तो काम बन गया किलियर है तो आप तीन माईने बाद चार माईने बाद लिए बोटल को खोलेंगे तो वहाँ पे आपको S2O2 ही मिलेगा चलें अगला एक्जामपल लेते हैं सर यह हमारा क्लोरोफोम है CSCL3 क्लोरोफोम जो होता है इसके अंदर एक खास कुन होता है कि बहुत सारे हैं लेकिन एक फूर मूर्चित करने वाला मूर्चा कार्ग पदार्थ होता है इसको सुंग ले तो हम देखाऊ पुरानी फिक्चिरों में ज़ो होता था एक रोmal लेकिया आता था विलेन होड़ाता किशी को तो वह solutions कुंगते ही मोर्ची तुछाता था यादाया क्लोरोफार्म का बहुत समय पहले और यह वह गयरा में भी यूज करते थे लेकिन इसकी दिक्कत ही आती है कि क्लोरोफार्म जब पुरानी बोटल हो जाती है तो ऑक्सिजन की साथ क्रिए करके सीओ चीओ सीओ चीओ जो होता है यह भी किसी पुरानी बोटल से मरीज़्ों को सूंगाया तो हुआ पर क्लोरोफार्म नहीं बली फॉस जीन मिली यानि कि बाई वोल्यूम आइतन अउसार यहां पे आपको कुल आइतन का दो पर्टसेंट अगर आप इथाइल एलकोहल मिला देते हैं तो फोसजीन यह जो अभिक्रिया हो रही है इसका अभिक्रिया का वेग इसकी दर जो है वो घट जाएगी घटने से यह होगा फोसजीन कम बनेगी और फोसजीन कम मिलेगी तो एकसिडेंट होने के मृत्ति होने के जो चांस रहेंगे अवसर रहेंगे वो कम हो जाएगा तो फोसजीन अगर बनने से रोकना है तो वहां पे आपको रनात्मक उत्पेरक इथाइल एलकोहल की थोड़ी सी मात्र डालनी पड़ेगी तो क्लोरोफोर्म से फोसजीन बनने की क्रिया को अभी क्रिया को मंद किया है किसने मंद किया है सी टू एच फाई ओएच ने इथाईल अलकोहल ने तो यह पदार्त कैसा है रनात्मक उत्पेरक जो इसका यह लक्षन है गुण है क्या कहलाएगा यह कहलाएगा हमारा रनात्मक उत्पेरण किलियर हुआ तो देखिए दोनों के ही लाब है धनात्मक के भी और रनात्मक के भी तो आज हमने जाना उत्पेरक क्या होते हैं उत्पेरण क्या होता है कितने परकार के होते हैं उमीद है यह वीडियो देखके आज आज आपको उत्पेरक और उत्पेरण के बारे थेंक्स पर वाचिंग